सुबह सुबह नास्ते में या फिर बच्चों के टीफिन में क्या देना है समझ नहीं आ रहा हो तो आप इस रेस्पी को ट्राइ कर सकते हैं बहुत ही कम समान में जटपट से बनकर तयार हो जाती है जो टेश्टी होने के साथ साथ बहुत ही ज्यादा हेल्दी भी होती है और इसे हम बहुत ही कम समान में बना कर तयार करेंगे इसके लिए हमने यहाँ पे एक कप चावल ले लिया है और एक कच्छा आलू ले लिया है चावल को हमने पहले ही धो लिया है और इसे आधे घंटे के लिए पानी में भींगने के लिए छोड़ दिया था यह अच्छी तर और तब तक आगे की सारी तयारी कर सकते हैं, चावल हमारा अच्छे से फूल चुका है, इसका सारा पानी निकाल लेते हैं, चावल से हम ये सारा पानी निकाल लिया, अगर आपके पास बड़ा वाला जार नहीं हो, तो चटनी वाला जो शोटा जार होता है, उसमें भी आप प यह जार थोड़ा सा बड़ा है, मैं तो सारा चाबल एक बार में ही डाल लेती हूं चाबल से सारा पानी निकालने के बाद हमने इसे मिक्सी पॉट में ले लिया है अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसका पेश्ट बना लेंगे, बहुत जादा पानी इसमें अभी नहीं डालेंगे अगर पीशने में दिक्कत होगी तो थोड़ा सा पानी और डाल कर इसे रोक रोक कर पीश लिजेगा, बिल्कुल बारिक पीश हिएगा देखे हमने चावल में दही डाल कर इसे बिल्कुल बारिक पीश लिया है अब एक बावल लेंगे और सारे मिसरन को इस बावल में हम ट्रांसफर कर लेंगे जार में थोड़ा सा पेश्ट लगा हुआ है तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसे भी हम इसी के अंदर डाल लेते हैं इसको साइड रख लेते हैं और इधर जो हमने एक आलू लिया था उसे मीडियम साइड वाया ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है और पानी में दो तीन बार अच्छे से वास कर लिया है इसका सारा स्टार्च निकल चुका है अब इस तरीके से पानी से हलका सा इसे लिचोडते हु इसमें हम थोड़ी सी और सबजियां एड करेंगे तो यहां पर मैंने छोटा सा गाजर का टुकडा लिया था इसे भी मेडियम साइज वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है इसे भी डाल लेंगे एक मेडियम साइज का टमाटर लिया था इसे भी बड़े बड़े टुक्रों में काट कर लिया है छोटे साइज का प्याज लिया है उसे छोटे टुकड़ों में काट कर लिया है तीन-चार हरी मिर्ची जिसे मैंने काट कर लिया है अब नास्ता को अगर तीखा और चटपटा बनाना चाहते हैं तो मिर्च की क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं थोड़ा सा बारिक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे इसे पहले एक बार मिक्स कर लेते हैं नास्ता जितना कलर्फुल रहगा देखने उतना ही ज्यादा सुंदर लगता और बच्चे भी इसे बड़े मन्से खाएंगे सारी सब्जियों को एक बार पहले mix कर लेते हैं ये घोल थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल कर इसे थोड़ा सा पतला कर लूगी बहुत ज़्यादा पतला नहीं करूँगी देखे इस तरह का घोल हमें बना कर तयार कर लेना है फ्रेंज आपको ए नास्ता की रेश पी लेकर आज सकूँ, घोल की consistency इसी तरह की होनी चाहिए, अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक एड़ कर लेते हैं, और नमक को भी अच्छे से मेक्स कर लेते हैं, नमक एड़ करने के बाद इसे मैंने फिर से एक बार मेक्स कर लिया है, अब लास्ट में हम इसमें एड़ क कर लेंगे, एक चुटकी जितना खाने वाला सोडा, ज्यादा मत आड़ कीजिएगा, नहीं तो नास्ते का टेस्ट खड़ाग हो जाएगा, ये घोल हमारा रेड़ी हो चुका है, अब नास्ता बना लेते हैं, तो इसके लिए गैस पर एक पैन या तबार अखेंगे, इसमें थोड़ा सा ओयल डालेगे, बहुत ज्यादा ओयल इसमें डालने की जुरत नहीं परती है, बहुत कम ओयल में ही ये नास्ता बनकर पैयार हो जाता है, ओयल को पैन में फैला लेने के बाद बैटर को मिक्स कर लेंगे, और एक चमचा भर कर बैटर लेंगे, और इसे पैन में तरीके से फैला लेंगे और बहुत ज़्यादा मोटा इस नास्ते को नहीं फैलाएंगे अब बेटर को पैन में फैला लेने के बाद उपर से कवर कर लेते हैं और कुछ सेकेंड के लिए इसे इसी तरह से ढ़का हुआ रहने देतेई कुछ सेकेंड हो चुका है कावर हट आकर चेक कर लेते हैं आप देख सकते हैं यह उपर से ड्राय हो चुकी है तो इसके उपर थोड़ा सहम ओयल डाल लेते हैं इसे आप बिना ओयल के भी बना कर तयार कर सकते हैं अब उपर से ओयल डाल लेने के बाद इसको पलट लेते हैं औ में भी बहुत ही ज्यादा तेश्टी लगने वाला है अब इसको पलटने के बाद धकने की जड़त नहीं पड़ती है इसे अब भीना धके हुए ही कुछ सेकंद और पका लेते हैं और नास्ते को दोनों साइडों से उलटते पलटते हुए सेक लेंगे अब देख सकते हैं हमार दूसरा नास्ता भी सेक कर तैयार हो चुका है चाहें तो इसे चटनी के साथ सर्व करें या फिर ये भीना चटनी के भी खाने में बहुत ही ज्यादा टेश्टी और मज़ेदार लगती है तो फ्रेंड्स आपको इस नास्ता की रेस्पी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन मे लिख कर जरूर बताईएगा और आपको इनास्ता की रेस्पी अगर थोड़ा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा साथ में यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में नई डेस्पी के साथ तब तब के लिए बाई थैंक्स फ़र वाचिंग